नमश्कर दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुकला और आप देख रही हैं बोल्सकाई नीम स्वाद में जतना कड़वा होता है उसके उतने ही फायदे होते हैं इसमें कई पोशक तत्व होते हैं जो शरीर को कई समस्याओं से बचाने में मदद करता है नीम में आंटी बाक्टीरियल और आंटी फंगल गुर होते हैं साथ ही इसमें आंटी ऑक्सिदेंट होते हैं जो त्वचा बालो सभी के लिए फायदे मत होता है नीम की तरह इसके पाउडर के कई फायदे होते हैं, नीम के पाउडर के सेवन से पाचन में भी समस्या नहीं होती, साथ ही इम्मिनिटी को बूस्ट करता है और खोन को साफ करता है नीम के पाउडर का इस्तमाल कई तरह से किया जा सकता है इससे कई समस्याएं दूर होती है तो आईए आपको नीम के पाउडर से होने वाले फायदों के बारे में बताती है तूट पेस में नीम पाउडर मिला कर इस्तमाल किया जा सकता है ये डेंडल प्रॉब्लम को दूर करने में मदद करता है साथ ही मसूडों को स्वस्त रखता है और मुँ में किटानू जमा नहीं होने देता नीम पाउडर के इस्तमाल से क्याविटी की समस्या भी नहीं होती बाल ज़डने की समस्या आजकल आम हो गई है बाल कई कारणों की वज़ा से जढ़ सकते हैं इसे कम करने के लिए नीम का पाउडर और पानी मिला कर एक पेस्ट बना ले आप इसमें अलोबीरा भी मिला सकते हैं इस पेस्ट को स्क्याल पर 20-30 मिनिट तक लगा कर रखें शुगर लेवल को कंट्रोल करने के लिए नीम का पाउडर बहुत फाइदमन्द है डाबिटीस से ग्रसत मरीज एक गलास पानी में एक छोटा चमश नीम का पाउडर मिला कर पी सकते हैं तेलिये तवचा वाले लोगों को मुहासों की समस्या सबसे ज्यादा होती है नीम पाउडर में मौजूद अंटी सेप्टिक, अंटी फंगल, अंटी वारल और अंटी इंफ्रमेटरी गुर्ड मुहासों को दूर करने में मदद करते हैं इसका इस्तमाल करने के लिए दही या मुलतानी मिट्टी में ये पाउडर मिला कर चहरे पर लगाए कई लोगों को तवचा संबंधी समस्याएं होती हैं जिसमें तवचा पर खुशली, जलन और पैचस बन जाते हैं इस समस्या को दूर करने के लिए नीम पाउडर फायद मंद है इसका इस्तमाल करने के लिए हल्दी, नीम पाउडर और पानी मिलाकर पेस्ट बना ले इस पेस्ट को प्रभाविच शेत्र पर लगाएं आपको आराम मिलेगा इस वीडियो में फिल हाल इतना ही, लाइफ स्ट्रेल से जुड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहें बोल स्काय